बॉर्डर गवस का ट्रॉफी की शुरुवात हो चुकी है इस बात से तो खेर हम सभी वाकिफ हैं कि वर्ल्ड टेस्ट चेंपियन्शिप के लिहाज से ये सीरीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है लेकिन इस बीच एक ऐसा पॉइंट है जो शायद आपके जहन से भी चूक एक बार फिर से अपने नाम करने की कड़ी मशकत कर रही है अब दस साल के इंतिजार को खत्म करने की आस फैंस खास तोर से रोहिच शर्मा और विराट कोहली से लगाए बैठे हैं हाला कि पिछली वर्ल्ड टेस्ट चेंपियन्शिप में टीम इडिया ने फाइनल तक का सफ पर तो तैक कर लिया था लेकिन जरा सी चूक की वज़े से निउजिलेंड के हाथों हमें हार का मुझ देखना पड़ा था खैर इस बार टीम इंडिया की कोशिश लगातार जारी है लेकिन मुद्दा ये है कि टीम इंडिया के इन दो दिगजो यानी रोहिच शर्मा और वि विराट से खास उमीदें किस लिए तीम इंडिया में दिगज खिलाडियोंको लेकर जिक्र करें तो इसमें रोहिच शर्मा और विराट कोहली सबसे आ गया आते हैं वही दूसरी तरफ जैसा कि मैंने आपको शुरुवात में बताया था कि टीम इंडिया बीते दस साल से ICC ट्रॉफी जीतने की कोशिश कर रही है जिसे लेकर इस बार फैंस को इन दो खेलाडियों से टीम को जिताने की खास उमीदें हो सकती है वही अब पर्टिकोलरली बात करें तो आईए सबसे पहले जानते हैं कि रोहिच शर्मा के लिए ये सिरीज क्यों एहम है कप्तान रोहिच शर्वा के लिए इस सिरीज को जिताना बहुत बड़ी जिम्बेदारी है जिम्बेदारी इसलिए क्योंकि हिट मैन की कप्तानी में टीम इंडिया पहली बार इतनी बड़ी सीरीज खेल रही है और ये सिरीज WTC के लिहाज़े से तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ही हलाकि हिट मैन की कप्तानी फ्रे फैंस को पिछले साल T20 वर्ल्ड कप में भी काफी ज्यादा उमीदे थी जी हाँ रोहिच शर्मा के पास अब जीतने के लिए WTC और One Day World Cup 2023 है अब अगर ऐसे में जो चीजें हैं वो कप्तान रोहिच शर्मा के पक्ष में रही तो जाहिर है वो बहुत सी अलोचनाओं का सामना करने से बच सकते हैं और अब आईए जाने की कोशिश करते हैं कि टीम इंडिया के पूर्वगबतान विराट के लिए ये सिरीज क्यों एहम है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि टेस्ट क्रिकेट में विराट के शतक को लेकर सूखा पड़ा है साल 2019 में फैंस ने उनका आखरी टेस्ट शतक देखा था लेकिन उसके बाद से अभी तक उन्होंने टेस्ट में सेंचुरी नहीं लगाई है जिसे लेकर फैंस को इस बार उनके शतक की खास उमीदे हैं साथी साथ वन डे और टी टुटी की अगर बात करें तो इसे लेकर हम सभी जानते ही हैं कि विराट ने अपने फॉर्म को रीकवर करते हुए इन दोनों फॉर्मेट में शतक जड़ दिये हैं लेकिन बस अब टेस्ट के शतक का इंतजार बाकी है भारत और उस्ट्रेलिया के बीच पहला टेस्ट में तो टीम इडिया की जोली में आ चुका है कंगारूस पर खिलाडियों ने हमारे खिलाडियों ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है लेकिन ये आस्ट्रेलिया की टीम है आगे क्या कुछ करते कुछ कहा नहीं जा सकता आपको क्या लगता है रोहिच, शर्मा और विराठ कराएंगे इस सिरीज में वेडा पर कमेंट सिक्षन में जरूर बताएं साथी साथ वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो डेफिनेटली से लाइक और शेयर भी जरूर करें फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में